Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके सामने बहुत ही प्यारा सा एक Knitting Pattern लेकर आई हूँ, जिसे आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए बताती हूँ आपको ये कैसे बनेगा। ये हमारा पैटर्न बहुत ही आसान है और इसके लिए हमें छः के मल्टीपल के हिसाब से फंदे चाहिए। मतलब आपको जितने भी फंदे अपने प्रोजेक्ट में डालने हैं उनको आपने छः छः से गुना कर लेना है और उसके बाद दो फंदे हमारे एक्स्ट्रा होंगे डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए और दो हमारे एजिंग के फंदे एक्स्ट्रा होंगे। तो यहाँ पे हमने जितने भी फंदे डालने हैं छः के मल्टीपल के हिसाब से प्लस टू प्लस टू इस तरह से फंदे लेने हैं। और देखिए ये जो हमारा पैटर्न है Right Side से स्टार्ट होगा और हमारा पैटर्न चार सिलाइयों में कंप्लीट हो जाएगा। फंदे मैं आपको बताती हूँ नीडल पे कितने डाले हैं। यहाँ पे मैंने देखिए सोलह फंदे डाले हैं। दो बार हमारा पैटर्न बनेगा बारह फंदों का और दो और दो चार फंदे मैंने एक्स्ट्रा लिए हैं। एक सिलाई मैंने उल्टी बना ली हुई है और सीधी तरफ से हम अब इस पैटर्न को स्टार्ट करेंगे। तो अगर आपने फंदे वगैरह बढ़ाने हैं तो आपने उल्टी तरफ से बढ़ा लेने हैं Wrong Side से, और राइट से हमने इस पैटर्न को स्टार्ट कर लेना है। तो ये देखिए हमारे पैटर्न की फर्स्ट रो आ गई और ये हमारी Right Side है, row one right side knit two, पहला फंदा स्लिप करेंगे, उसके बाद हम आगे दो फंदे सीधे बुनेंगे। देखिए एजिंग का फंदा स्लिप करने के बाद दो फंदे सीधे बनाए, धागे को अपनी तरफ करेंगे। अब हमने चार फंदे अगले उल्टे बनाने हैं, पर उल्टा फंदा जैसे नॉर्मली बनता है वैसा नहीं, दो बार धागा लपेट के बनाएंगे। यूं करके देखें, यूं करके नीडल पे दो बार धागा लपेटेंगे और फिर हम उल्टा फंदा बुन लेंगे। तो इस तरह से हमने चार फंदे उल्टे फंदे बनाने हैं। देखिए दो सीधे चार उल्टे, दो बार धागा लपेट के बनाने हैं। तो यही छः फंदों का रिपीट पैटर्न होगा अपनी पूरी नीडल पे जितने भी आपके फंदे होंगे। तो row one right side knit two purl four with double yarn, यानी कि दो फंदे सीधे फिर अगले चार फंदे उल्टे दो बार धागा लपेटते हुए बनाएंगे। इन्हीं छः छः फंदों को आपने बार बार रिपीट करते हुए रो वन में कंप्लीट करना है। जो हमारे दो एक्स्ट्रा फंदे हैं देखिए ये फिर से रिपीट हुआ पैटर्न हमारा। अब आगे दो हमारे फंदे जो एक्स्ट्रा हैं वो हमने यहाँ पे सीधे बनाने हैं, Knit Knit करना है उन दोनों को, यानी कि सीधा बुनना है। और जो एक लास्ट का फंदा है एजिंग का वो हम सीधा बना लेंगे। तो Right Side से रो वन हमारी कंप्लीट हो गई है।
अब हम आगे हैं उल्टी तरफ Wrong Side, और ये हमारे पैटर्न की सेकंड रो है। दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से हमारी एक फंदा हम एजिंग का स्लिप करेंगे, फिर आगे दो फंदे हमने उल्टे बनाने हैं, एक दो, दो फंदे हमने उल्टे बनाए। उसके बाद देखिए जो फंदे हमने डबल यार्न से लपेट के बनाए थे वैसे उनको खोल देना है। यहाँ पे देखिए एक दो तीन और ये चार, चार फंदे हमने दो बार ऊन लपेट के बनाए थे। इन चारों फंदों को हमने खोल देना है इस नीडल में, पर बुनना नहीं है। उसके बाद अगले दो फंदे हमने उल्टे बनाने हैं। पर एक बात का देखिए ध्यान रखिएगा, जब हम अगला फंदा उल्टा बनाएंगे तो ये धागा जो है ना इसको लूज़ रखेंगे, इसको खींच के नहीं बनाएंगे। दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे, फिर से देखिए रिपीट, चार फंदे हमने खोलने हैं इस तरह से, पर इनको बनाना नहीं है, इनको ऐसे ही खोल के छोड़ देना है। फिर अगले दो फंदे हमने उल्टे बनाने हैं और धागे को लूज़ रख के फिर बनाने हैं अगले दो फंदे। तो row two wrong side purl two और आगे है open double yarn only. Last का फंदा हमने उल्टा बना के अपनी रो को कंप्लीट कर लेना है। तो आपको ये जो Abbreviation है ये सारी मेरी रिटर्न उसमें मिल जाएगी, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप वहाँ से पूरी इसको डिटेल में देख सकते हैं। तो ये देखिए अब हम आगे हैं सीधी तरफ और हमारी पैटर्न की ये थर्ड रो है Right Side से। एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे दो फंदे हमने सीधे बनाने हैं, एजिंग का फंदा स्लिप करके दो फंदे सीधे। अब देखिए जो फंदे चार थे, एक दो तीन चार, चार फंदे जो हमने बिना बुने बनाए थे, अब इन चारों को एक साथ नीडल पे लेंगे जैसे हम सीधा फंदा बुनते हैं वैसे। देखिए इसको चारों को नीडल पे लेके अब चार फंदों से हमने फिर से चार फंदे बनाने हैं। तो ये एक फंदा बना लिया, फिर एक फंदा हमने बैक लूप से बनाना है इन चारों के साथ इस तरह से। ये देखिए ये दूसरा फंदा हो गया, एक और दो। अब एक बार धागा हम अपने आगे वाली तरफ करके फिर आगे से इसको फ्रंट लूप से इस तरह से एक फंदा बनाएंगे। तो ये हमारे यहाँ पे अब चार फंदे बन गए। तो हमने चार फंदों से फिर से चार फंदे बनाने हैं इस तरह से। अब ये हमारे देखिए छः फंदे कंप्लीट हो गए। यही छः फंदे इस तरह से रिपीट करते हुए पैटर्न को जाएंगे। दो फंदे सीधे बनाएंगे, knit two stitches, make four of four knit wise, यानी कि चार फंदों का फिर से चार फंदे बनाएंगे सीधे बुनते हुए। तो देखिए इस तरह से चारों फंदों को इकट्ठा लेंगे, उसमें से हम एक फंदा निकालेंगे फ्रंट लूप से, फिर एक फंदा निकालेंगे इन चारों को इकट्ठा करके बैक लूप से, दो फंदे हो गए हमारे। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, ये देखिए दो, फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, फिर फ्रंट लूप से हमने एक और फंदा यहाँ से निकालना है। तो जब हम दोबारा फ्रंट लूप से निकालेंगे तो हमारे यहाँ पे चार फंदे बन जाते हैं। ये देखिए, एक, दो, तीन और चार। अब जो फिर से हमारे छः फंदे कंप्लीट हो गए। अब जो हमारे एक्स्ट्रा दो फंदे हैं वो हमने सीधे बना लेने हैं और लास्ट का एजिंग का फंदा हमारा सीधा बनेगा। तो रो थ्री Right Side हमारी कंप्लीट हुई। अब हम आ जाएंगे उल्टी तरफ, रो फोर Wrong Side. उल्टी तरफ से चौथी सिलाई है हमारे पैटर्न की। एजिंग का फंदा हमने स्लिप करना है। उसके बाद हमने सारे जितने भी हमारे फंदे हैं नीडल पे, हमने सभी फंदे उल्टे बुनाई करते हुए कंप्लीट करने हैं। यानी row four wrong side purl all stitches, सारे फंदे हमने उल्टे बुनते हुए कंप्लीट कर लेने हैं। और ये हमारे पैटर्न की फोर्थ रो है Wrong Side से। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा इस पैटर्न को और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये पैटर्न कैसा लगा। ये बहुत ही आसान सा पैटर्न है और आप इसको किसी भी प्रोजेक्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं। बनने में बहुत ही आसान है और देखने में बहुत ही सुंदर और आकर्षित लगता है। तो ये देखिए हमारी फोर्थ रो पैटर्न की कंप्लीट हो गई है। इस तरह से इसकी लुक आई है। अभी सिर्फ हमने चार सिलाइयाँ ही बुनी हैं। तो ये देखिए इस तरह से इसके पैटर्न उभर कर आया है। आपने बस यही चार रो जो है रिपीट करते हुए जाना है। चार सिलाइयों को बार बार रिपीट करेंगे तो हमारा पैटर्न ये बनता हुआ चला जाएगा। बहुत ही आसानी से पैटर्न चढ़ जाता है और ये दिखने में बहुत ही सुंदर लगता है। बनने में भी बहुत ही आसान है। आप इसको ladies cardigan पे, ladies Sweater पे, कोटी पे, शॉल पे, मफलर पे, बेबी कैप्स पे, baby Sweater पे, फ्रॉक्स पे, किसी पे भी आप इसे इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बड़ी ही सुंदर लुक देता है। तो ये देखें मैंने ये ज़्यादा फंदों पे बनाया हुआ है, वो भी आपको दिखाती हूँ किस तरह से इसकी लुक आई है। तो ये देखिए यहाँ मैंने सिंपली बारह सिलाइयाँ ही बनाई हैं, मतलब चार चार रोज़ को मैंने तीन बार ही रिपीट किया है। तो इतना सा बनकर आया है और देखिए लुक कितनी प्यारी इसकी आई है। दो दो फंदे साइडों से जो हमने बनाए थे वो सीधी सीधी उसका डिज़ाइन आ जाएगा और जो बीच में चार फंदे हैं जिनका हमने पैटर्न बनाया है वो इस तरह से लुक देता है। दिखने में बहुत ही सुंदर लगता है और लुक वाइज बहुत ही सुंदर है। ये देखिए आप इसको किसी भी प्रोजेक्ट में इस्तेमाल करें, किसी भी रंग में आप इसको बना सकते हैं। अगर आपकी मर्ज़ी है बेबी प्रोजेक्ट में इस्तेमाल करने की या बेबी फ्रॉक्स में, तो आप इसको दो या तीन रंग में भी बना सकते हैं। बनाना इसी तरह से है, सिर्फ आपने रंग को चेंज कर लेना है। तो चलिए फिर बनाइएगा और फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसा लगा। मिलते हैं अगली एक नई वीडियो के साथ। Thank you.